हेलो फ्रेंड्स, मैं मनदीप स्वागत करती हूँ आप सभी का अपने चैनल पर। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में 34 साइज़ का बैक नेक डिज़ाइन मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी, चौंतीस साइज़ का। तो देखिए, मेरा अस्तर का कपड़ा है और अगर आप इस डिज़ाइन को अपने ब्लाउज़ के लिए बनाते हैं तो अपने साइज़ के हिसाब से डीप नेक का मेजरमेंट लीजिएगा। कटिंग करने के लिए सबसे पहले मैंने अस्तर के कपड़े को नीचे से एक लाइन ड्रॉ करके सीधा कर दिया है। इसके बाद टोटल लंबाई ली है। तो टोटल लेंथ मैंने रखी है यहाँ पर चौदह इंच, तेरह इंच लेंथ मुझे इसकी तैयार रखनी है। और यहाँ पर मैं मेज़रमेंट ले रही हूँ। शोल्डर का रखा है मैंने पाँच इंच और आर्म होल लिए हैं साढ़े पाँच इंच। शोल्डर लिए हैं पाँच इंच, आर्म होल लिए हैं साढ़े पाँच इंच और चेस्ट का चौथा भाग लेंगे यहाँ पर साढ़े आठ इंच और डेढ़ इंच एक्स्ट्रा रखेंगे मार्जिन के लिए। मार्जिन आप चाहें तो दो इंच का भी ले सकते हैं और यहाँ पर हम चेस्ट की लाइन बना लेंगे। इसके बाद ले रही हूँ मैं कमर का मेजरमेंट। कमर अट्ठाईस इंच है, उसका चौथा भाग लिया है मैंने यहाँ पर सात इंच, डेढ़ इंच एक्स्ट्रा मार्जिन और एक इंच एक्स्ट्रा और लिया है कमर की प्लेट्स के लिए। आर्म होल की गोलाई हम इस तरीके से यहाँ पर बना लेंगे और इसे कट कर लेंगे। तो अब हमने बैक पार्ट को कट कर लेना है अस्तर के कपड़े के ऊपर। तो देखिए, अस्तर के कपड़े पर मैंने इसका कटिंग कर लिया है। अब ले रही हूँ मैं गले का मेजरमेंट। गले की जो विड्थ है वो रखी है सवा दो इंच। गले की टोटल लंबाई ली है मैंने यहाँ पर पौना दस इंच। नीचे से नेक विड्थ रखी है तीन इंच। तो गले की लंबाई और चौड़ाई आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा करके ले सकते हैं। मैंने यहाँ पर देखिए इस तरीके से चौकोर एक बॉक्स बना लिया है और अब ड्रॉ कर रही हूँ मैं यहाँ पर मटका गला। तो हल्के हल्के हाथों से देखिए हमें मटका गला का शेप यहाँ पर बना लेना है। सिंपल इस तरीके से मैंने गले का डिज़ाइन बना लिया है और अब मैं कर रही हूँ इसका कटिंग। तो इस तरीके से हमने करना है नेक को कट। अस्तर पे इसका कटिंग करने के बाद अब मैं इसे मेन फैब्रिक पर रखकर कट कर रही हूँ। तो यहाँ पर हमने मेन कपड़े पर भी इसका कटिंग कर लेना है। तो मैं यहाँ पर ले रही हूँ पेपर पेस्टिंग। अगर आपके पास पेपर पेस्टिंग नहीं होता है तो आप इसे मेन कपड़े के साथ ही सिलाई लगाकर पलट लीजिएगा। और अगर पेपर पेस्टिंग लगाएंगे तो इससे अच्छी फिनिशिंग आ जाएगी ब्लाउज़ के गले में। अब देखिए मैं यहाँ पर इस तरीके से इसका मार्किंग कर रही हूँ। मार्किंग करने के बाद हमने बाहर की तरफ से एक इंच बढ़ाते हुए इसका कटिंग कर लेना है। तो कटिंग मेरी पूरी हो गई है। अब हम करेंगे इसका स्टिचिंग। जो पेपर पेस्टिंग मैंने कटिंग किया था इसे मैंने अस्तर के कपड़े के ऊपर ही अटैच कर दिया है और यहाँ पर अब हमने सिलाई लगानी है। तो एक कॉर्नर की सिलाई लगाकर पेपर पेस्टिंग को अटैच कर देंगे कपड़े के साथ।
ये देखिए, इस पर मैंने सिलाई लगा दी है और अब मैं सिलाई लगा रही हूँ दूसरी तरफ से, जिससे कि पेपर पेस्टिंग जो है वो अच्छे से कपड़े के साथ अटैच हो जाएगा। अब हमने बीच में से जो यहाँ पर ये पेपर पेस्टिंग एक्स्ट्रा है इसे कट करके निकाल देना है। बीच में से एक्स्ट्रा पेपर पेस्टिंग को मैंने यहाँ पर कट कर लिया है। अब हमने रखना है नीचे मेन कपड़े को। मेन फैब्रिक को नीचे की तरफ सीधा करके रखेंगे और अस्तर के कपड़े को इसके ऊपर रखेंगे इस तरीके से और यहाँ पर सिलाई लगाएंगे। तो एक पैर का मार्जिन लेते हुए अच्छे से फिनिशिंग के साथ हमने सिलाई लगा देनी है। ये देखिए, मैंने यहाँ पर सिलाई लगाकर इसे पूरा कर लिया है और इसके बाद हमने एक्स्ट्रा जो बीच का फैब्रिक है इसे कट करके निकाल देना है। तो कपड़े के एक्स्ट्रा पार्ट को मैंने कट करके निकाल दिया है। इसके बाद मैं छोटे-छोटे कट यहाँ पर लगा रही हूँ और ये कट लगाने से जो गला है वो बहुत ही अच्छी तरीके से पलट जाता है। तो अब हमने इस तरीके से गले को इस तरफ रखते हुए सिलाई लगानी है। गले के पार्ट को हम इस तरफ रख लेंगे और सिलाई लगा देंगे यहाँ पर इस तरीके से। अब इसे अंदर की तरफ फोल्ड कर लेना है और एक सिलाई हमने ऊपर से लगा लेनी है फिनिशिंग के साथ। तो गले को मैंने अंदर की तरफ कर दिया है और एक सिलाई हमने ऊपर से लगा देनी है इस तरीके से। तो देखिए, मैंने यहाँ पर सिलाई लगा दी है। अब मैं बाहर की तरफ से सिलाई लगा रही हूँ। बाहर वाली सिलाई लगाते समय हाथ से अच्छे से कपड़े को फिनिशिंग देते जाएंगे और सिलाई लगाते जाएंगे। तो देखिएगा, सिलाई लगाकर मैंने इसे पूरा कर लिया है। इसके बाद मैं एक्स्ट्रा कपड़े को कट करके निकाल रही हूँ। तो बाहर की तरफ से जितना भी एक्स्ट्रा फैब्रिक है इसे हम कट करके निकाल देंगे और अस्तर के बराबर से कर लेंगे। तो इतना पार्ट देखिए मेरा पूरा हो गया है। इसके बाद हम नीचे की तरफ कमर पट्टी लगा लेंगे। तो सेंटर से कपड़े को करना है फोल्ड और चार इंच की लंबाई में लेनी है कमर में प्लेट्स। दोनों ही तरफ इसी तरीके से प्लेट्स अटैच कर देंगे और लगाएंगे नीचे की तरफ कमर पट्टी। तो कमर पट्टी को मैंने एक तरफ से फोल्ड कर दिया है। नीचे से आधा इंच का मार्जिन लेते हुए पट्टी को अटैच करेंगे हम। ये देखिए, मैंने यहाँ पर पट्टी को अटैच कर दिया है। फिर एक सिलाई पट्टी को इस तरफ रखते हुए पट्टी के ऊपर लगा लेनी है और कमर पट्टी को कर देना है अंदर की तरफ फोल्ड। तो इस तरीके से मैंने पट्टी को अंदर की तरफ कर दिया है और मेरा बैक पार्ट बन करके तैयार हो गया है। इसके बाद मैं बना रही हूँ इसका डिज़ाइन। तो डिज़ाइन बनाने के लिए सबसे पहले मैं इस पर पाइपिंग भी लगा रही हूँ। तो मैंने क्रॉस पट्टियाँ यहाँ पर कट कर ली हैं। अब हम इसे जोड़ लेंगे।
पट्टी को मैंने जोड़ लिया है यहाँ पर। क्रॉस में पट्टी आपको कट करनी है, फिनिशिंग दे देनी है और एक तरफ से कर लेना है इसे फोल्ड। जो भी एक्स्ट्रा कपड़ा आ रहा है पट्टी के बाहर उससे कट कर देंगे। सवा एक इंच की विड्थ रखिएगा पट्टी की। अब हमने इसे अटैच करना है ब्लाउज़ के साथ। तो देखिए नीचे की तरफ रखेंगे और बराबर रखते हुए ही इसे सिलाई लगाकर अटैच करते जाएंगे। ये देखिए मैंने यहाँ पर पट्टी को अटैच कर दिया है। इसके बाद हमने इस पे छोटे-छोटे कट लगा देने हैं ताकि ये पट्टी आसानी से अंदर की तरफ फोल्ड हो जाए। अब मैं कर रही हूँ पट्टी को अंदर की तरफ फोल्ड और लगा रही हूँ मैं यहाँ पर एक सिलाई ऊपर की तरफ से। इस तरीके से ऊपर से फिनिशिंग की सिलाई लगाते जाएंगे यहाँ पर और पाइपिंग को फोल्ड करते जाएंगे। गला मैंने यहाँ पर बना लिया है। अब मैं यहाँ पर एक मार्किंग कर रही हूँ। तो ये मार्किंग मैंने की है पौना एक इंच पे। ये देखिए इस तरीके से हमने यहाँ पर मार्किंग करनी है। मार्किंग करने के बाद मैंने यहाँ पर देखिए कुछ कपड़े के पीसेस कट किए हुए हैं जिनकी लंबाई चौड़ाई रखी है मैंने तीन इंच की। दोनों कपड़े मैंने जो लिए हैं इनकी लंबाई चौड़ाई तीन इंच है, लेंथ और विड्थ, और इसे आपको ट्रायंगल शेप में फोल्ड करते जाना है। एक एक पैटर्न हम यहाँ पर तैयार कर लेंगे इस तरीके से। अब आपको जो कलर नीचे की तरफ रखना है और जो कलर ऊपर की तरफ रखना है उसके हिसाब से आप इसे एक के ऊपर एक रखते जाएं और सिलाई लगाते जाएं। सिलाई लगाने के बाद हमने देखिए एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर देना है और बाकी सारे पैटर्न्स भी इसी तरीके से तैयार कर लेने हैं। तो देखिए सभी पैटर्न मैं एक एक करके यहाँ पर तैयार कर रही हूँ। सभी पैटर्न मैंने देखिए यहाँ पर तैयार कर लिए हैं जितने मुझे ज़रूरत है ब्लाउज़ में लगाने के लिए। पैटर्न को रख लेंगे साइड में और यहाँ पर हम इसे अटैच करते जाएंगे। तो देखिए एक एक करके हमें यहाँ पर लगाना है इसे। पास पास में लगाएंगे, ज़्यादा गैप मैंने नहीं रखी है। और इस तरीके से पैटर्न्स को लगाते जाएंगे और सिलाई लगाते जाएंगे। एक के ऊपर एक रखना है पास पास में। ये देखिए मैंने यहाँ पर इसे अटैच कर दिया है और अब मैं लगा रही हूँ इसके ऊपर लेस। तो आपके पास जो भी लेस होती है आप वो यहाँ पर लगा सकते हैं। लेस नहीं लगाना चाहते हैं तो कपड़े की पट्टी बनाकर भी आप यहाँ पर लगा सकते हैं। तो इस तरीके से मैं यहाँ पर इसे अटैच करती जा रही हूँ और सिलाई लगाती जा रही हूँ। तो अच्छे से ये जो नीचे हमने डिज़ाइन लगाया है इसका जो मार्जिन है पूरा इसके साथ कवर हो जाना चाहिए। इस तरीके से हम इसे अटैच करेंगे और इसके दूसरे कॉर्नर पर भी सिलाई लगाकर मैं इसे पूरा कर रही हूँ।
ये देखिए, मैंने यहाँ पर सिलाई लगाकर इसे पूरा कर दिया है। तो ये पैटर्न हमारा इस तरीके से आ जाएगा। अब मैंने यहाँ पर चौकोर कपड़े की लटकन बना बना रही हूँ। ट्रायंगल में इसे मैंने फोल्ड कर दिया है और इसके बाद मैं इस पर लेस अटैच कर रही हूँ। तो इस तरीके से लेस लगा लेंगे, जिससे कि इसका जो लुक है वो अच्छा दिखेगा। आप चाहें तो दो कलर की भी बना सकते हैं लटकन यहाँ पर। लटकन बनाने के बाद मैं डोरी डोरी के साथ इसे लगा रही हूँ। तो डोरी के साथ बीच में इसे रख लेंगे और सिलाई लगा देंगे इस तरीके से। दूसरा वाला पैटर्न भी हमें तैयार कर लेना है और ब्लाउज़ के साथ इसे अटैच कर लेना है। तो फ्रेंड्स, आज का मेरा ये डिज़ाइन बन करके तैयार हो गया है। आपको आज का मेरा डिज़ाइन कैसा लगा है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।